अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाना साक्षरता की ओर मानवीय ध्यान को बढ़ावा देना और सामाजिक मानव विकास के लिए उनके अधिकारों को जानना है। साक्षरता उतनी ही महत्वपूर्ण है जितना कि जीवित और सफल होने के लिए भोजन। गरीबी उन्मूलन, बाल मृत्यु दर को कम करना, जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करना, लैंगिक समानता समाप्त करना आदि बहुत आवश्यक है। साक्षरता में परिवार की स्थिति और इसीलिए देश का दर्जा बढ़ाने की क्षमता है। यह लोगों को निरंतर शिक्षा प्राप्त करने और परिवार, समाज और देश के लिए उनकी जिम्मेदारियों को समझने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस विश्व में 8 सितंबर को मनाया जाता है। वर्तमान युग में शिक्षा बहुत ज़रूरी है। शिक्षा के बिना किसी कार्यक्रम का नियोजन संभव नहीं है। शिक्षा हमारे जीवन का आवश्यक अंग है। सरकार सर्व शिक्षा अभियान चलाकर प्रत्येक व्यक्ति को साक्षर बनाने के लिए विभिन्न योजनाएँ संचालित कर रही है। एक व्यक्ति का शिक्षित होना उसके स्वयं का विकास है। वहीं एक बालिका शिक्षित होकर पूरे घर को संवार सकती है। जब देश का हर नागरिक साक्षर होगा, तभी देश की तरक्की हो सकेगी। तात्पर्य यह है कि साक्षरता का तात्पर्य है कि सिर्फ़ पढ़ना लिखना ही नहीं, बल्कि यह सम्मान, अवसर और विकास से जुड़ा विषय है। दुनिया में शिक्षा और ज्ञान बेहतर जीवन जीने के लिए ज़रूरी माध्यम है। आज अनपढ़ता देश की तरक्की में बहुत बड़ी बाधा है, जिसके अभिशाप से गरीब और गरीब होता जा रहा है। उद्देश्य, साक्षरता दिवस का प्रमुख उद्देश्य नव साक्षरों को उत्साहित करना है। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस हमारे लिए अहम दिवस है, क्योंकि हमारे जीवन में शिक्षा का बहुत अधिक महत्व है। हमारे देश में पुरुषों की अपेक्षा महिला साक्षरता कम है। हमें आज के दिन यह संकल्प लेना होगा कि हर व्यक्ति साक्षर बने, निरक्षर कोई न रहे। हमें अपने यहाँ से निरक्षरता को भगाना होगा। शैक्षिक इतिहास, भारत का शैक्षिक इतिहास अत्यधिक समृद्ध है। प्राचीन काल में ऋषि मुनियों द्वारा शिक्षा मौखिक रूप में दी जाती थी। शिक्षा का प्रसार वर्णमाला के विकास के पश्चात भोजपत्र और पेड़ों की छालों पर लिखित रूप में होने लगा। इस कारण भारत में लिखित साहित्य का विकास तथा प्रसार होने लगा। देश में शिक्षा जनसाधारण को बौद्ध धर्म के प्रचार के साथ साथ उपलब्ध होने लगी। नालंदा, विक्रमशिला और तक्षशिला जैसी विश्व प्रसिद्ध शिक्षा संस्थानों की स्थापना ने शिक्षा के प्रचार में अहम भूमिका निभाई। लोगों में व्यावसायिक कौशल विकसित करने के लिए साक्षरता एक बड़ी ज़रूरत है। शिक्षा का प्रसार। भारत में अंग्रेज़ों के आगमन से यूरोपीय मिशनरियों ने अंग्रेज़ी शिक्षा का प्रचार किया। इसके बाद से भारत में पश्चिमी पद्धति का निरंतर प्रसार हुआ है। वर्तमान समय में भारत में सभी विषयों के शिक्षण हेतु अनेक विश्वविद्यालय और उनसे जुड़े हज़ारों महाविद्यालय हैं। भारत ने उच्च कोटि की उच्चतर शिक्षा प्रदान करने वाले विश्व के अग्रणी देशों में अपना स्थान बना लिया है। शुल्क में वृद्धि। शिक्षा के शुल्क में अनेक कारणों से विशेष रूप से व्यावसायिक शिक्षा निरंतर वृद्धि हो रही है। इस कारण गरीब परिवार के बच्चों को उच्च शिक्षा प्राप्त करने में कठिनाई होने लगी है। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने देश की सभी महिलाओं को अगले पाँच सालों में साक्षर बनाने के लक्ष्य के साथ अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस के मौके पर महिलाओं के लिए विशेष तौर पर साक्षर भारत मिशन का शुभारंभ किया था। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने उम्मीद जताई थी कि साक्षर भारत मिशन राष्ट्रीय साक्षरता मिशन से भी ज़्यादा सफल साबित होगा। उन्होंने कहा था कि देश की एक तिहाई आबादी, देश की आधी महिलाएँ अभी भी पढ़ लिख नहीं सकती। साक्षरता के मामले में हम विश्व में सबसे पिछड़े देशों में शुमार हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक और अन्य वंचित व पिछड़े वर्गों की महिलाओं का साक्षर न होना हमारे लिए बहुत बड़ी चुनौती है और हमें इस चुनौती से पार पाना होगा। यदि हमें सभी नागरिकों को सशक्त करना है और तेज़ी से विकास करना है तो देश को पूरी तरह से साक्षर करना होगा। जिस साक्षर भारत मिशन की आज हम शुरुआत कर रहे हैं, वह साक्षरता के प्रति हमारी राष्ट्रीय प्रतिबद्धता को ज़ाहिर करता है। यह मिशन खासकर महिलाओं में साक्षरता की दर बढ़ाने की हमारी कोशिश में मददगार साबित होगा। उन्होंने कहा था कि साक्षरता के मामले में आज़ादी के बाद से हमने लगातार वृद्धि की है। वर्ष 1950 में साक्षरता की दर 18 फ़ीसदी थी, जो वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में बावन फ़ीसदी और वर्ष 2001 में पैंसठ फ़ीसदी तक पहुँच गई। भारत भी बन सकता है शत प्रतिशत साक्षर। साक्षरता दिवस का दिन हमें सोचने को मजबूर करता है कि हम क्यों सौ प्रतिशत साक्षर नहीं हैं।
यदि केरल को छोड़ दिया जाए तो बाकी राज्यों की स्थिति बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती। सरकार द्वारा साक्षरता को बढ़ने के लिए सर्व शिक्षा अभियान, मिड डे मील योजना, प्रौढ़ शिक्षा योजना, राजीव गांधी साक्षरता मिशन आदि न जाने कितने अभियान चलाए गए, मगर सफलता आशा के अनुरूप नहीं मिली। मिड डे मील में जहाँ बच्चों को आकर्षित करने के लिए स्कूलों में भोजन की व्यवस्था की गई, इससे बच्चे स्कूल तो आते हैं मगर पढ़ने नहीं, खाना खाने आते हैं। शिक्षक लोग पढ़ाई की जगह खाना बनवाने की फ़िक्र में लगे रहते हैं। हमारे देश में सरकारी तौर पर जो व्यक्ति अपना नाम लिखना जानता है, वह साक्षर है। आंकड़े जुटाने के समय जो घोटाला होता है, वो किसी से छुपा नहीं है। अगर सही तरीके से साक्षरता के आंकड़े जुटाए जाए तो देश में चौंसठ पॉइंट नौ प्रतिशत लोग शायद साक्षर न हो। सरकारी आंकड़ों पर विश्वास कर लिया जाए तो भारत में पिचहत्तर पॉइंट तीन प्रतिशत पुरुष और तिरपन पॉइंट सात प्रतिशत महिलाएँ ही साक्षर है। साक्षर सौ प्रतिशत साक्षर कैसे बने? भारत में सबसे ज़्यादा विश्वविद्यालय हैं। हमारे देश में हर साल लगभग तैंतीस लाख विद्यार्थी स्नातक होते हैं। उसके बाद बेरोजगारों की भीड़ में खो जाते हैं। हम हर साल स्नातक होने वाले विद्यार्थियों का सही उपयोग साक्षरता को बढ़ाने में कर सकते हैं। स्नातक के पाठ्यक्रम में एक अतिरिक्त विषय जोड़ा जाए जो सभी के लिए अनिवार्य हो। इस विषय में सभी छात्रों को एक व्यक्ति को साक्षर बनाने की ज़िम्मेदारी लेनी होगी। शिक्षकों के द्वारा इसका मूल्यांकन किया जाएगा। अंतिम वर्ष में मूल्यांकन के आधार पर अंक सूची में इसके अंक भी जोड़े जाए। इससे हर साल लगभग तैंतीस लाख लोग साक्षर होंगे, वो किसी सरकारी खर्च के बिना। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस का इतिहास। यूनेस्को ने 7 नवंबर 1965 में ये फैसला किया कि अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस हर वर्ष 8 सितंबर को मनाया जाएगा, जो कि पहली बार 1966 से मनाना शुरू हुआ। व्यक्ति, समाज और समुदाय के लिए साक्षरता के बड़े महत्व को ध्यान दिलाने के लिए पूरे विश्व भर में इसे मनाना शुरू किया गया। अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के लिए वयस्क शिक्षा और साक्षरता की दर को दोबारा ध्यान दिलाने के लिए इस दिन को खास तौर पर मनाया जाता है।
धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।